हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करते हैं एम ए थर्ड सेमेस्टर के जो research and publication ethics H I S T three forty के जो दो टॉपिक्स है उसके ऊपर बात करेंगे। टॉपिक नंबर नाइन और टेन, जिसमें type of citation style, how to cite and write, की citation करते हुए आप कैसे जो है वो लिख सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये प्राइवेट इक्डियोल और इवन के रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए भी, क्योंकि इसकी जो बुक है वो अभी मार्केट में शायद आ चुकी है, लेकिन उसमें थोड़ा सा जो है वो कॉम्प्लिकेटेड सा है, उसको आप उसमें आपको समझ नहीं आएगा। तो इसमें जो मेन पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे, जिसके ऊपर बात करेंगे, तो इसमें है citations, why it is important. आप पॉइंट्स को हिंदी में नोट भी कर सकते हैं कि citation क्या है, ये क्यों ज़रूरी है, citation का उद्देश्य क्या है और इन टेक्स्ट citation क्या है, है ना, कि पैराग्राफ के बीच में हम citation कैसे करते हैं। citation स्टाइल्स कौन कौन से हैं, जो पॉपुलर citation Style जैसे A P A, M L A है। डिफरेंस बिटवीन एम एल ए के जो स्टाइल्स है डिफरेंट सेवन, एट्थ और नाइन्थ एडिशन है। Difference between M L A and A P A, footnote क्या है, है ना, और एंड नोट क्या है, और reference एंड works cited इसको हम कैसे करते हैं, और बिब्लियोग्राफी और एनोनेटेड, एनोनेटेड बिब्लियोग्राफी जो है वो क्या है, इसके बीच में क्या डिफरेंस है। तो हम बात करते हैं कि why citation, why is important, कि ज़रूरी क्यों है citation, है ना। तो कोई भी uh, हम काम करते हैं, जैसे हम HISTORY में ले लें तो HISTORY में citation काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि हमारे पास जो है HISTORY जो वो फैक्ट के ऊपर होती है, तथ्य के ऊपर होती है, और उसमें प्रॉपर हम बताते हैं कि हमने जो हम बात लिख रहे हैं वो हमने सोर्सेज कहाँ से कलेक्ट किए हुए हैं, ना। तो साइटेशंस हमें बताता है कि reference to a sources, sources जो हम ले रहे हैं, चाहे वो जैसे HISTORY में प्राइमरी सोर्सेज होते हैं आपके सेकेंडरी सोर्सेज, तो उसका reference बनाए बताएंगे कि हमारे ये प्राइमरी सोर्सेज है या सेकेंडरी सोर्सेज है। और इसके साथ साथ जो है more, more precise, precisely a citation is an abbreviated alphanumerical expression होता है, जो कि हमारी जो स्टडी को जो है, जो हमारा इंटेलेक्चुअल जो वर्क है, बौद्धिक जो काम है, उसको जो है वो बताता है, उसकी हमें एंट्री करते हैं बिब्लियोग्राफी के थ्रू। और reference सेक्शन है या हमारा फुट नोट का सेक्शन है, उसमें हम जो है वो साथ साथ में बताते जाते हैं, ताकि हमारा जो काम है, हमारा जो काम करने का जो पर्पज़ है, उसकी जो है एक्नॉलेजमेंट हो सके, है ना, उसकी जो रिलायबिलिटी है वो बन सके, उसकी जो ऑथेंटिसिटी है वो इसमें बन सके, और रेलिवेंस जो हमारा काम जो है वो एक, एक रेलिवेंस जो है वो उसकी बनी रहे, है ना। तो इस तरह से जो है जैसे नेक्स्ट है कि साइटेशंस से जो है वो आप अपने जो रीडर्स है, जो आपके जो रिसर्च वर्क को पढ़ रहा है, उसको आप बताते हैं कि आपने ये जो मटेरियल्स अपनी रिसर्च में आप जो लिख रहे हैं, है ना, उसको जो है वो आपने अलग अलग जो सोर्सेज है, अलग अलग जो स्रोत है उससे कलेक्ट किया हुआ है। इसके साथ साथ ये आप दिखाता है टू शो योर रीडर्स, आपके जो पढ़ने वाले हैं, जो जो आपके रिसर्च वर्क को पढ़ रहे हैं उसको ये दिखाता है you have done proper research by listening listing sources which you have used in your research. आपकी जो रीडर्स uh, है उनको ये बताता है कि आपने जो है इसमें प्रॉपर जो है वो रिसर्च वर्क जो है वो आपने उसको प्रॉपरली किया हुआ है और आपने डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज जो है उसकी लिस्ट, लिस्टिंग की हुई है, है ना, उसमें दिया हुआ है, जो कि आपकी जो काम को जो है वो एक अच्छी पहचान जो है वो दिलाता है। और इसके साथ साथ जो रिसर्च की जो नैतिक जो वैल्यूज़ है, जो एथिकल प्रैक्टिसेस है, उसको भी जो है ये बताता है ना, मतलब नैतिक मूल्यों को, रिसर्च में जो नैतिकता है उसको भी बताता है, जो कि आपका पहला टॉपिक है। अब आता है कि पर्पज़ क्या है, तो इसमें टू अपहोल्ड इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी है ना, बौद्धिक जो ईमानदारी है उसको बताता है, plagiarism से हमें बचाता है, to attribute prior of the unoriginal work and ideas to correct sources, correct sources को बताता है। इसके साथ साथ जो है इसमें प्रॉपर क्रेडिट देता है ये जो ओरिजिनल जिसने काम किया हुआ है, क्योंकि plagiarism से बचना है तो हमें जिसने काम किया हुआ है, जहाँ से हम ले रहे हैं इस काम किसी उसके दूसरे के वर्क से हम कुछ उठा रहे हैं तो उसको हम प्रॉपर क्या करते हैं, उसको क्रेडिट हमें देना पड़ता है, तो इससे हम प्रॉपर क्रेडिट देते हैं। और author get citations point when people cite any other work at that time he or she can get points and will increase impact factor. हमारे जो रिसर्च का जो इम्पैक्ट फैक्टर है, जैसे इम्पैक्ट फैक्टर चेक होता है किसी भी कोई भी पेपर जब जर्नल में छपता है तो उसका इम्पैक्ट फैक्टर जो है वो चेक किया जाता है, तो उसको भी जो है वे बढ़ाता है। और इसके साथ साथ जो है वो ऑथेंटिसिटी, रिलायबिलिटी और क्वालिटी वर्क जो है हमारा, उसकी जो हमारे काम की क्वालिटी है उसको भी ये जो है वो प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो छः सिक्स रीजंस है कि why citations of sources important, कि छः कारण कौन कौन से है जिसमें कि हम जो है इसमें प्रॉपर हमें रेफरेंसिंग जो है वो उसमें करते हैं, है ना। तो इसमें आप इन पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं कि attributions services as a fact checking tools, जैसे मैंने बताया कि फैक्ट चेकिंग जो है टूल्स, एक्यूरेसी आती है, accuracy is all importance in any writing, specially when we write about science. The very act of looking of reference verification service and accuracy, accuracy checking, accuracy को चेक करता है ये, है ना, मतलब इससे हमारा फैक्ट चेकिंग जो है टूल्स के जरिए जो है हमारी रिसर्च को अधिक ऑथेंटिसिट करता है। इसके बाद citations make you better research, ये आपको एक जो है वो अच्छा रिसर्चर बनाती है, है ना। आपको इससे चलता है कि आपका जो काम है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, आपके जो स्किल्स है उसका यहाँ पे पता चलता है और आपकी जो काम है साइटेशंस से जो है उसमें एक एक्यूरेसी आती है और आपके काम को जो वो, वो पहचान मिलती है। और गुड एक अच्छी citation जो है, तीसरा पॉइंट है, good citation practice make you better writer. ये आपको क्या बनाती है, एक अच्छा राइटर बनाती है, है ना। इसमें इसका जो आपका रिसर्च का जो गोल है, जो पर्पस है, जो आपकी इंटेलेक्चुअल्स जो है ना, इंटेलेक्चुअल्स जो वैल्यू है आपके काम की, उसको ये जो है वो बताता है। तो एक अच्छा रिसर्चर आपको जो भी फ्यूचर में बनाती है। अगला पॉइंट आप लिख सकते हैं कि एक good bibliography show off your scientific knowledge. एक अच्छी जो संदर्भ सूची है वो आपकी जो साइंटिफिक नॉलेज है उसको क्या, क्या करती है, वो बताती है, है ना, कि आपने कितनी लिस्टिंग की हुई है बुक्स के, कितने आपने रेफरेंसेस दिए हुए हैं। तो उससे आपकी जो रिसर्च है वो अधिक जो है उसकी वैलिडिटी जो है वो बढ़ती है, है ना, और उसका जो एक्सप्रेशन है वो अच्छा जाता है, है ना। और एक इस तरह से एक एक्सटेंसिव जो बिब्लियोग्राफी है वो एक हॉल मार्क की तरह आप जो है वो इसको मान सकते हैं। इससे आपकी जो रिसर्च है उसको वर्ल्ड वाइड जो वो पहचान मिलती है, है ना। तो एक जो अच्छी एक साइंटिफिक नॉलेज को आपके एक वैज्ञानिक नॉलेज को दिखाती है। और careful citation practice bill built your credibility as a scientist और स्कॉलर्स। एक अच्छी और केयरफुल की गई जो citation है उसकी जो प्रैक्टिसेस है उससे आपकी जो क्रेडिबिलिटी है वो बढ़ती है और आपको एक अच्छा साइंटिस्ट, आपको एक अच्छा हिस्टोरियन, आपको एक अच्छा स्कॉलर जो है वो बनाती है, है ना। तो एक अच्छी citation जो है वो हमें इसमें करनी पड़ती है। और citation enables better verification of your work. तो ये आपकी जो काम है उसकी एक बेटर वेरिफिकेशन करता है, है ना। मतलब इन अलग-अलग जो टूल्स होते हैं उसके ज़रिए जो है वो हम plagiarism से इससे बचते हैं ना। पीयर रिव्यू जो होता है, एडिटर है, एडिटोरियल असिस्टेंट्स है जो आपके चेक करते हैं आगे काम को, या जो यूजीसी के डिफरेंट डिफरेंट जो टूल्स है उससे जो है वो आपके जो काम है उसकी जो वेरिफिकेशन है कि आपका काम जो है वो आपने कहीं से चुराया नहीं है, आपने प्रॉपर उसके साइटेशंस की है, तो इससे आपकी जो काम की वेरिफिकेशन है, जो वैलिडिटी है वो इससे बढ़ती है, है ना। तो इस तरह से जो है अब आता है कि इन टेक्स्ट साइटेशंस क्या है, है ना। तो इन टेक्स्ट citation सिंपली आप क्या करते हैं, एक है is an in text citation is a short version, एक शॉर्ट वर्जन है हमारे रिसर्च का, जिसमें हम क्या करते हैं पैराग्राफ के बीच में जो है वो हम आ, कुछ रेफरेंसेस को जो है वो कोट करते जाते हैं, है ना। You have made your work cite of cited और bibliography but it is your thesis paper, है ना। तो इसमें क्या है, in text citation should be presented brackets directly after the text you have quoted. Directly text के बाद जो आप कोट कर रहे हैं उसके बाद इन ब्रैकेट्स ब्रैकेट में आता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं ये कुछ लाइन्स इसने लिखी है, है ना, यहाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक। इसके बाद इसने ब्रैकेट लगाया और ब्रैकेट में डायमंड एंड केस लिखा है 1986, रीड लिखा है 1970, 1992। तो मतलब ये जो लाइंस इसने ली हुई है, ये डायमंड एंड केस ये स्टडी हुई है, दो व्यक्ति ने स्टडी किया, उनके सर नेम दिए हैं और किस सन में ये स्टडी किया 1986 में, उसका जो है वो राइटर का नाम दिया। दूसरे रीड ने स्टडी किया 1992 और ये ब्रैकेट बंद कर दिया, मतलब टेक्स्ट के साथ साथ जो वो citation ये करता जा रहा है, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं, तो इसमें सर नेम आएगा और सिर्फ जो है वो बुक का सन आएगा कि कौन से ईयर में जो ये स्टडी हुई है। तो ये होती है इन टेक्स्ट citation, आप पॉइंट नोट कर सकते हैं। citation Style कौन कौन से पॉपुलर, इसमें जो HISTORY में हम यूज़ करते हैं mla करते हैं या शिकागो करते हैं, mla है, एपीए है, है ना। इसके अलावा A M S American Mathematical Society mathematics में यूज होती है, टर्बाइन है, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल है, बिजनेस में यूज होता है, सी एस ई है, council of science editor, biology में यूज होता है, ब्लू बुक है, लीगल स्टडी में यूज होता है, A E E E Institute of Electrical and Electronics Engineer, engineer में मेनली यूज होता है, A M A medical science में यूज होता है, A C S American Chemical Society chemistry में यूज होता है, N L M National Library Medicine, medicine में यूज होता है, A A A American Anthropological Association social study में यूज होता है, A P S A American Political Science Association political science में इसको यूज करते हैं, A I P American Institute, Institute Society physics में यूज करते हैं, A L W D Association of Legal Writing Directors legal study में यूज़ करते हैं, A M A American Medical Association medical science में यूज़ करते हैं, A P Associated Press journal में यूज़ करते हैं इसको, सॉरी जर्नलिज्म में यूज़ करते हैं इसको, L S A Linguistic Society of America, linguistic मतलब लैंग्वेज के जो हमारे होते हैं जैसे हिंदी है अंग्रेजी है उसमें इसको यूज़ किया जाता है, और मैरून बुक है लीगल स्टडी में यूज़ किया जाता है। तो ये है कुछ citation स्टाइल्स, इनको आप नोट कर सकते हैं। और जो पॉपुलर है वो है एम ए, एक कॉमन स्टाइल है यूज्ड इन द ह्यूमैनिटीज़, जो ह्यूमैनिटीज है जिसमें HISTORY भी आता है, and language art such culture है, स्टडी है, है ना, कल्चर, कल्चरल स्टडी के जो टॉपिक्स है जी उस पर इसको पॉपुलर जो है वो यूज़ किया जाता है। शिकागो ये flexible style used in history, most probably MLA या शिकागो हम यूज़ करते हैं HISTORY में, एंड लिटरेचर एंड आर्ट, है ना। It has two system, notes and bibliography, दो तरह से इसको यूज़ किया जाता है, and author date, the notes and bibliography system is the most common for student and scholar of literature, है ना। तो दो स्टाइल्स mla और शिकागो HISTORY में मेनली ह्यूमैनिटीज में जो है वो इसको यूज़ किया जाता है, है ना। तो इस तरह से और भी कुछ स्टाइल है, है ना, बेनकॉवर है, आई ए आई ई ई है, या O S C O L A है, है ना। तो इस तरह से बहुत सारे स्टाइल्स जो है वो इसको आप अपना सकते हैं। तो ए पी एच स्टाइल है, ये भी काफ़ी पॉपुलर है। इसका पूरा फुल फॉर्म है अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशंस। नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन, 29 में इसका ओरिजिन्स हुआ। Social science, business, criminal justice, economic, economics and law, medical subject, nursing and psychology में यूज़ किया जाता है। एपीए फॉर्मेट ओनली यूज़ इससे, है ना, इसको जो है रेफरेंस लिस्ट उसके लिए इसको यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है, यहाँ से यहाँ पे सरनेम आ गया, है ना, फिर पी आ गया इसका पूरा नाम, यहाँ पे इसको सन दे देते हैं साथ में ही, है ना, बुक का नाम आ गया और कब ये पब्लिश हुई है वो यहाँ पे दे दिया गया और कहाँ से पब्लिश हुई है, है ना। तो ये हो गया एपीए। इसमें जो है ईयर ऑफ पब्लिकेशन है बुक का वो पहले आता है। MLA मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन 1985 में जो है वो इसका आविष्कार हुआ है। ह्यूमैनिटी एंड लिटरेचर लैंग्वेज के लिए इसको यूज़ किया जाता है। सिंपल है, काफ़ी कंसाइज है दूसरे स्टाइल से काफ़ी। और MLA स्टाइल फीचर ब्रीफ इसमें जो है साइटेशंस टेक्स्ट में जो है वो इसमें की जाती है। और इसमें जो है MLA style used by school academic departments and instructor. Example ये है, सरनेम आता है इसमें, फिर नाम आएगा ऑथर का और फिर उसके बाद जो है वो फुल स्टॉप आएगा, उसके बाद फिर बुक का उसका काम का नाम आएगा, कहाँ से पब्लिश हुआ है, और फिर पब्लिकेशन ईयर आएगा यहाँ पे 1989, 1988, जैसे लास्ट में आता है ये कब ये हुआ है, है ना। जैसे यहाँ पे दे रहे हैं 1988, दूसरा इसका जो एडिशन आया है वो है नवंबर 1921 में। तो इस तरह से जो है जैसे एपी में ईद यहाँ पे सन आ गया था, इसमें लास्ट में जो है वो आपकी पब्लिकेशन की डेट आती है। एमएलए के अलग अलग एडिशन है, MLA seventh edition, eighth edition और एट प्रेजेंट जो है वो नाइन्थ एडिशन चला हुआ है, जिसमें कि आप यूआरएल जो है मान लो कोई इंटरनेट से आप सोर्स उठा रहे हैं तो उसका यूआरएल भी आप जो है वो यहाँ पे दे सकते हैं, है ना। तो जैसे यहाँ पे दिया है कि Richard Jack C and Theodore S Rogers, है ना, इसका बुक का नाम दिया गया है और यहाँ पे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी प्रेस से छपी है और 1986 में जो है वो छपी है ये, है ना। इसमें कुछ थोड़ा सा चेंज है, includes abbreviations, volume, number of journals, article and magazine citations, उसको इसमें कुछ थोड़ा सा चेंज किया गया है सेकंड एडिशन में, और थर्ड एडिशन में जो है U R L, U R L वगैरह जो है वो आप इसमें कर सकते हैं। तो आपने प्रॉपरली ये देना कि तीन जो स्टाइल है, सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ एडिशन जो है वो इस वक्त हम इसको फॉलो करते हैं। तो ये डिफरेंस आ गया एम एल ए, ए पी ए और एम एल ए के बीच में, आपने पहले भी देख ही लिया। यहाँ पे आपका जो है वो सन पहले आ रहा है बुक का पब्लिकेशन ईयर, और एम एल ए में जो बुक का पब्लिकेशन ईयर जो है वो लास्ट में आ रहा है। सर नेम और उसका नाम ऑथर का, उसकी बुक का नाम, और लास्ट में जो है किस यूनिवर्सिटी से या किस प्रेस से छपी है, और उसके बाद जो है वो सन जो है किस सन में छपी है वो आएगा एमएलए में, और यहाँ पे सन हम पहले ही दे देंगे, ठीक है। तो ये हो गया डिफरेंस। फुटनोट और एंड नोट क्या है तो इसको भी आपने देखा होगा, राइटिंग टूल्स फीचर है, बोथ आर बेसिकली सेम है ये। फुटनोट क्या करते हैं हम पेज के नीचे देते हैं, जैसे आपने इंटेक्स्ट citation देखी उसको बीच में हम दे रहे हैं। फुटनोट को जो है वो जो भी पेज होगा हमारा उसके नंबरिंग करके वो नीचे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। जब आप वर्ड में सेलेक्ट करोगे तो वहाँ से आप, आपका आ जाता है। और एंड नोट क्या आता है, वहाँ पे भी नंबरिंग नंबरिंग होती है चैप्टर वाइज, है ना, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, और वो जो है वो लास्ट पेज पे चला जाता है आपका जो एंड नोट है, है ना। तो ये डिफरेंस इसमें है। Both are same, both providing additional information for readers, ये रीडर के लिए अतिरिक्त इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं। Footnote appear at the bottom of the relevant page, जैसे मैंने बताया, और end note appears in the list at the end of the text just before the reference और बिब्लियोग्राफी, है ना। इसको चैप्टर के एंड में भी दे सकते हैं और बिब्लियोग्राफी से पहले भी दे सकते हैं, सारे चैप्टर कंप्लीट होने के बाद चैप्टर वाइज जो है। लेकिन इसमें जो है वो थोड़ी सी असुविधा रहती है जो रीडर्स होता है। जो फुट नोट है वो काफ़ी अच्छे होते हैं क्योंकि उसको हम साथ साथ पढ़ते जाते हैं। Chicago style used footnote and end note, Chicago style को इसमें यूज़ किया जाता है mainly. Footnote and end note are used in printed document to example comments और provide reference for the text in a documents. इसमें जो है वो कमेंट्स भी हम लिख सकते हैं जो एंड नोट होते हैं उसमें, है ना। किसी भी बुक को देखेंगे तो उसमें एक्सप्लेन भी किया होता है दो तीन लाइनों में। And it can be used in research paper, article, book, report, document etcetera. Research paper में, आर्टिकल में, बुक्स में और रिपोर्ट डॉक्यूमेंट में हम जो है वो इसको मोस्ट प्रोबेबली यूज़ करते हैं। तो I hope इसके आपको डिफरेंस पता चल गया होगा। यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, जैसे यहाँ पे आ रहा है ना आपका ये, ये लाइन लिखी हुई है, यहाँ पे नंबरिंग, इस पे गए हम reference में जाते हैं हम यहाँ पे वर्ड फाइल में, तो reference पे जब हम क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपका citation आ जाएगा। उस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली नंबरिंग आ जाती है और ये नंबर नीचे चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर आ गया और यहाँ पे हमने दे दिया ऑथर का, यहाँ पे सर नेम नहीं आएगा पहले, यहाँ पे नाम आएगा, है ना। जैसे मान लो कोई है हमारा, जैसे बिपिन चंद्रा है, तो यहाँ पे आएगा Bipin Chandra, the history of modern India, और यहाँ पे फिर जो है उसके कब पब्लिश हुई है और किस पेज नंबर पे ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। इसी तरह से फिर आगे हम लिखते जाएंगे तो ये दो आ गया, तो यहाँ पे दो दिया हुआ है और फिर इसका reference दिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको करते जाते हैं। जैसे यहाँ पे ये मेरे पास है काम, जैसे यहाँ पे हम कर रहे हैं फोर नंबर पे है, जैसे ये नाइन नंबर है, ये नाइन नंबर, ये जो येलो में आपको दिख रहा है पैराग्राफ, ये नाइन नंबर है और ये कहाँ से लिया गया है, नाइन नंबर यहाँ पे दिया गया है, era claim, British reforms, commercial agriculture and agrarian distress in India, the historian journal है एक, इसका 2008 में ये छपा है और इसका दो पेज से इंफॉर्मेशन ली है। पीपी आ गया ना, पीपी का मतलब है दो पेज, सिंगल पेज आएगा, एक ही पी लिखा हुआ तो इसका मतलब है सिंगल पेज पे इंफॉर्मेशन दी गई है। पीपी सेवनटीन thirty seventeen thirty two fifty two, है ना। इसी तरह से जो है doctor Vasudev Pandey et al, et al का मतलब होता है बहुत सारे राइटर है इसके। History of environment, Indira Gandhi national open university 2001, page number 49 पे ये इन्फॉर्मेशन दिया है, जो चार नंबर यहाँ पे दिया गया है ना। तो इसमें हमारे को फैसिलिटी क्या मिल रही है कि हम साथ साथ ही जो है वो रेफरेंस को, जो इसको रीडर जो पढ़ रहा है वो साथ साथ ही जानकारी भी हासिल कर रहा है कि कौन सी इन्फॉर्मेशन जो वो कहाँ से ली गई है, है ना। तो इस तरह से जो है reference and work cited, reference और वर्क साइटेड इसमें दे दिया। एपीए और एमएलए स्टाइल जो है मोस्टली आप अपने सोर्सेज को इसमें साइट करते हैं। All the sources that used in writing, all sources which are actually used in writing, है ना। तो ये सेम है ये। तो इस तरह से हम इन इस, इसको जो है वो यूज़ कर सकते हैं। बिब्लियोग्राफी एंड एनोनेटेड बिब्लियोग्राफी। तो बिब्लियोग्राफी क्या आती है हमारे, जो उसमें कोई भी बुक्स आ सकती है, जहाँ से आपने आइडिया लिया है, जिसको आपने अपनी स्टडी के दौरान पढ़ा है, वो सारा का सारा आ जाएगा। एंड नोट और फुट नोट में वही बुक्स आएंगी जो आपने मटेरियल यूज़ किया है अपनी रिसर्च में, है ना। और एनोनेटेड जो बिब्लियोग्राफी है उसमें हम क्या करते हैं, थोड़ा सा उसकी एक्सप्लेनेशन देते हैं, दो तीन लाइनों का पैराग्राफ भी हम उसमें दे सकते हैं। Both for both AP and MLA style in it is used, इसमें एपीए और एमएलए स्टाइल को जो है वो यूज़ किया जाता है। तो ये हमारे पास एग्जाम्पल है। जैसे ये मेरे पास प्राइमरी सोर्सेज है, है ना, रिकॉर्ड्स जो है वो ये जैसे आर्काइवल रिकॉर्ड्स है, तो इसमें मैंने बंडल नंबर दे दिया, कहाँ से लिया गया है, एट प्रेजेंट ये कहाँ पे है, है ना। तो ये है हमारे सेकेंडरी सोर्सेज। सेकेंडरी सोर्सेज में ये बुक्स आ गई, सारे बुक्स के नेम, है ना, इसका जो है वो सरनेम आ गया। इसको बिब्लियोग्राफी में एक आपने ध्यान रखना कि अल्फ़ाबेटिकली होगा ये, जैसे जो ए वाले नाम होंगे वो ए से आएगा, बी वाले बी से आएगा। जैसे ए वाले आ गए हमारे यहाँ से यहाँ तक, ये ए से है सारे। फिर इसके बाद बी चल पड़ा तो ये बी वाले हैं, है ना। तो इसमें सरनेम पहले आएगा, उसके बाद उस पर्सन का नाम आएगा, उसकी बुक का नाम आएगा, और फिर पब्लिशन ईयर आएगा, और फिर जो है वो कब छपी है। ये एमएलए फॉर्मेट इसको यूज़ किया गया है। Alam Aniket, becoming India, western Himalaya under British rule, Cambridge university press private limited 2008 में ये छपी है, है ना। तो प्राइमरी सोर्सेज उसमें बुक्स आएंगे और आर्टिकल, सॉरी सेकेंडरी सोर्सेज में, और प्राइमरी सोर्सेज में जो है गैजेटियर है आपकी, आर्काइवल रिकॉर्ड्स है, फाइल्स है, सारा का सारा जो है कोई इंटरव्यू है वो सारा का सारा हमारा प्राइमरी सोर्सेज में आता है। एनालिटिकल या एनोनेटेड जो बिब्लियोग्राफी वो इस तरह की है। यहाँ पे हमने ये सोर्सेज दिया है और इसको हमने थोड़ा सा फिर क्या किया है, एक्सप्लेन किया है, है ना, मतलब उसकी एक्सप्लेनेशन हम कर रहे हैं। यहाँ पे हमने सोर्स दिया है और उसको जो है वो दो तीन लाइनों में हमने एक्सप्लेन किया है। तो इतना सा इसमें डिफरेंस जो वो आएगा एनोनेटेड या बिब्लियोग्राफी में।
अब हम बात करते हैं हमारे पास टूल्स कौन कौन से हैं ऑनलाइन जिससे हम ये कर सकते हैं citation. तो आज की डेट में क्योंकि हमारे पास ऑनलाइन बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, तो इसमें मेंडली है जो कि एक आपका अलग टॉपिक है कि कैसे इसको कैसे यूज़ करना है, एंड नोट है, zotero है, है ना। तो इनकी हेल्प से आप जो है वो अपने जो citation है, जो एंड नोट है या फुट नोट है, उसको जो है वो काफ़ी ईजिली जो है वो आप कर सकते हैं। मेंडली भी एक, एक फ्री एक्सेस टूल्स है, ये फ्री सॉफ्टवेयर है। इनको अगर आप जाएंगे इंटरनेट पे तो आप इनको यूज़ भी कर सकते हैं। जब आप यूज़ करेंगे तो आपको प्रैक्टिकली पता चलेगा और आपका जो टॉपिक नंबर I think जो एट है वो यहाँ से कंप्लीट होगा। तो I hope इससे आपको हेल्प मिली होगी। आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स में जो है वो अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर सकते हैं। और आपकी कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझे कमेंट्स में लिख सकते हैं। Thank you so much, धन्यवाद।